अगर जल्द से जल्द कारवाई नहीं हुई इस मामले में क्योंकि आप सब को पता है कि हम खिलाडियों के लिए एक एक दिन सो साल के बराबर होता है आज दूसरा दिन भी खतम होने को जा रहा है लेकिन अनफोर्चुनेटली बोलें या हमारा दुबागे मालीजिए कि अभी तक हमें एक संतूस दवाब नहीं मिला है तम उसका वेट कर रहे हैं और आप सब लोग भी यहां पे उसी का वेट कर रहे हैं कि final decision कब आएगा क्योंकि जो हमने इल्जाम लगाए हैं वो इल्जाम हमने लगाए इसलिए हैं क्योंकि वो सक्टे थे और आज कल हम जैसे बोल रहे थे कि मारे पास एक दो लड़किया है जिनके साथ उन्होंने किया है और आज हमारे पास पांच से छे लड़किया गई है ने वृद पूरूफ है. उनके साहथ में जो जो हुआ है.χमें मज़़ूर ना किया जाये सब के सामने आने चाहिए. हम आतम सम्मान ऊपने बचाने के लिड़ाई लड़ रहे हैं 물ड़ा क्यों कि आतम सम्मान सबसे ज्यद़利री है. हम जन्दा के सामने आगे ये बताना नहीं चाहते हैं कि आपकी बैटियों के साथ में क्या क्या हुआ है मेरे साथ क्या हुआ है किसी और के साथ में हम एक्स वाई जड किसी का नाम आगे नहीं लेके आना चाहते हैं सार आपके स्वालों का भी मैं जवाब देखती हूँ पहली मेरी बात सुनीजिए आपके बैठक का भी बताएंगे आपको कमरे का भी बताएंगे हमें अगर मजबूर किया गया तो कुष्टी का दुर्भाग्य होगा जिस दिन देश की बेटिया सामने आएंगी और अपना नाम लेके पूरी मीडिया के सामने बताएंगी कि हमारे साथ में वा था विद पूरूफ हम आएंगे लेकिन हम वहीं फिर से हम देश के परदानमंत्री जी से उमीद कर रहे हैं कि हमें इतना मजबूर ना किया जाए इस देश की हिंदूस्तान की बेटियों को इन खिलाडियों को इतना मजबूर ना किया जाए कि हमें ये काला दिन देखना पड़े खिलाडियों के लिए ये कुष्टी की लड़किया नहीं हैं सिरफ हिंदुस्तान की बेटियां है और हिंदुस्तान में बेटियों को मातालक्समी मादूर्गा के नाम से पुकारा जाता है हम पूजा करते हैं उसी वनसज का हम एक हिस्सा है जो हम आप सब के बीच में बेटी हैं आप सब लोग हमारा साथ देने के लिए आए हो इतनी दूर से आप लोग आए हो खुष्टी के हग के लिए आज हम लड़ाई लड़ रहे हैं दूसरी बात रही अगर आज शाम तक हम अभी तो टाइम बाकी है रात ओड़े में टाइम बाकी है हम बेटी कर रहे हैं कि कुछ संतूश्पून जरवाब आए हमारे पास में कुछ आप लोगों में सही बोल रहे थे कि अध्याख जी बोल रहे है कि बाइस को इस्तिफा देंगे बात उनके इस्तिफा नहीं हो रही है इस्तिफा तो हम उनका लेके ही रहेंगे अगर हमें और ज्यादा उक्सोया जया तो हम उनको जेल में भी डलवाएंगे हम चाहते हैं कि उनका इस्तिफा लीजिये और उनके कारवाई की जाए से रही दूसरी बात हम लीगल तरीके से भी जड़ा नहीं कि हमें एक विश्वास था कि देश के पर्धानमंतरी जी अधर्द जल्दी नहीं निकला, आज वैसे हम बता रहे हैं कि आज की हम वेट करे हैं, रात होने तक वेट करते हैं कि कोई संतुष्पून जवाब आए, इतना अगर देश का हिंदुस्तान के जो ओलंपिक मैडलिस्ट हैं, वर्ल्ड मैडलिस्ट हैं